हेलो दोस्तों, वेलकम। इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ के पहले चैप्टर संख्या पद्धति, इसके कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। तो ये questions examination point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन के आगे मैंने लिखा हुआ है कि कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का है। टोटल इस वीडियो में मैंने चार क्वेश्चंस लिए हैं और इसमें कुछ एक नंबर के, दो नंबर के, तीन नंबर के क्वेश्चन इस तरह से हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये। अगर आप अपने एग्ज़ाम देने वाले हैं तो अच्छे से आप इन क्वेश्चंस को समझें। तो शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, रूट टू और रूट थ्री के बीच एक परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। देखो, रूट टू आप जानते हैं एक अपरिमेय संख्या है, रूट थ्री भी एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन इनके बीच अगर हमें एक परिमेय संख्या ज्ञात करनी हो तो कैसे करें? पहली बात तो यह है कि आपको परिमेय संख्या का ज्ञान होना चाहिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। बहुत ही सिंपल एक नंबर का क्वेश्चन है तो इतना मुश्किल ये होना नहीं चाहिए, छोटा ही इसका सोल्यूशन होगा। देखो, अगर आपके पास क्वेश्चन ये आता कि अपरिमेय संख्या ज्ञात कीजिए, फिर तो ठीक होता। हमें, हम सिंपली क्या कर देते, इनको हम प्लस कर देते और दो से डिवाइड कर देते और ये हमारा आंसर आ जाता। अगर क्वेश्चन ये होता कि इनके बीच में एक अपरिमेय संख्या ज्ञात करो, फिर तो ये ठीक होता, लेकिन हमें ज्ञात करनी है परिमेय संख्या। अब ये परिमेय तो है नहीं, तो कैसे करें? तो देखो, यहाँ पर रूट टू है, वो क्या होता है? तो रूट टू जो है ये, अब क्योंकि इसका वर्गमूल पूरा पूरा आता नहीं है तो हम इसका अप्रोक्स में, लगभग में ही लिख पाएंगे। तो ये one point four one four इसके आसपास होता है। वैसे आपको ये पता होना चाहिए, बहुत जगह काम आता है। और जो रूट थ्री है ये होता है one point seven three two. ये एकदम परफेक्ट नहीं है, ये तो आगे, क्योंकि ये अपरिमेय संख्या है, ये तो कभी रुकेगा नहीं, चलता जाएगा, लेकिन दो तीन डिजिट तक आप लिख सकते हो। अगर आपको इतना भी याद है तो भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आप अगर इसको याद रख पाएँ तो अच्छी बात है। इनके बीच, यानी इन दोनों संख्याओं के बीच में हमें ज्ञात करनी है एक परिमेय संख्या। तो आप लिख सकते हैं कि इसीलिए one point four one four और one point seven three two के मध्य एक परिमेय संख्या तो क्या होगी? तो इनके मध्य एक परिमेय संख्या, कोई भी आप दशमलव में संख्या लिखो वो हमारा आंसर होगा। कोई भी, आपको क्या लगता है इनके मध्य क्या हो सकता है? आप पूरा आगे ना जाएं, इतना ही इनफ है, इतना ही पर्याप्त है। अगर आप इतना ही सोचना चाहते हैं तो इतना ही पर्याप्त है। इसके मध्य में क्या हो सकता है? तो 1.5 है, 1.6 है, ये सभी आपके आंसर हैं। ओके, अगर क्वेश्चन होता कि पांच परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए, फिर हमें थोड़ा सा ये आगे लिखना होता इस तरह से, क्योंकि अब इनके बीच में पांच परिमेय संख्या लिखना बड़ा आसान है। 414 और 732 के बीच में कितना कुछ आप लिख सकते हैं, तो सभी हमारे आंसर होंगे। तो क्योंकि केवल एक पूछा है तो आप इतना छोड़ सकते हैं इसको। दो पूछे होते 1.6 लिख दो, तीन पूछे होते तो अब इनके बीच ही आप लिख सकते हो 1.42 लिख सकते हो, 1.43 लिख सकते हो, 1.44 लिख सकते हो, कितना सारा आप कुछ लिख सकते हो। तो इस तरह से हम इनके बीच में एक परिमेय संख्या ज्ञात करते हैं। I hope ये आपको समझ आया होगा। देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं सर इसका डायरेक्ट फॉर्मूला बताओ। इनका डायरेक्ट फॉर्मूला हो ही नहीं सकता, क्योंकि दो संख्याएं जो है इनके मध्य में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। तो आप तो अनंत परिमेय संख्या लिख सकते हो। अगर मैं आपको बोलूँ कि आप एक लाख परिमेय संख्या लिखो, आप आराम से लिख सकते हो। इनको बस बढ़ाते जाओ, भाई 1.42 है उसमें 1 लगाते जाओ, फिर 1.42 है फिर इसको 1 2 कर दो, ऐसे कुछ ना कुछ आगे लिखते जाओ, बट जो भी आप लिखोगे वो इनके बीच में होना चाहिए। तो I hope ये सब आपको समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है ये, यदि रूट टू ये है तो इसका मान ज्ञात कीजिए। तो इसको हल करने के लिए सबसे पहले इसका परिमेयकरण करेंगे, यानी रैशनलाइजेशन। तो यहाँ पर हमारे पास है root two minus one upon root two plus one. तो हम क्या करेंगे, इसको आगे बढ़ाएंगे और इसका परिमेयकरण करेंगे। तो root two minus one upon root two minus one, ये हो गया ना, समझ गए, इसका परिमेयकरण कर लिया, यानी जो हर में ये जो प्लस है हम तो ऊपर नीचे माइनस का मल्टीप्लाई कर देंगे इस तरह से। अब ये क्या बनेगा, ऊपर आप देख सकते हैं कि root two minus one root two minus one, तो इसको हम लिख सकते हैं रूट टू माइनस वन का होल स्क्वायर। नीचे अगर आप देखें तो ये a plus b into a minus b की फॉर्म बन रही है, या अगर आप देखें x plus y into x minus y, तो x square minus y square, यानी इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर इसको पहले हल कर देते हैं। तो ये है रूट टू माइनस वन का स्क्वायर अपॉन ये टू हो जाएगा और ये वन, और ये वन हो जाता है। Root two minus one square upon ये वन हो जाएगा। अब देखो इसका रूट निकालना आसान है क्योंकि स्क्वायर से रूट कट जाएगा, ऊपर वाला तो रूट से बाहर आ गया और वन का रूट वन होता है, तो नीचे वन वैसे लिखने की ज़रूरत है भी नहीं, ये आ गया। और रूट टू क्या है, one point four one four two minus one, तो ये आंसर आएगा zero point four one four two, ये हमारा आंसर है। तो इस तरह से इसको हम सॉल्व करेंगे। ओके, I hope ये आपको समझ आ गया होगा। ये हुआ इस तरह से। अगला क्वेश्चन देखो, यदि x ये है तो इसका मान ज्ञात कीजिए। देखो यहाँ पर x हमारे पास ये है, पहले तो वन अपॉन एक्स निकालो फिर उसका वर्ग निकाल देंगे। तो यहाँ पर देखो x बराबर है वन प्लस रूट टू। तो एक काम करते हैं, रूट टू को पहले लिखते हैं क्योंकि रूट टू बड़ा होता है, वन छोटा होता है। अब ये पहले क्यों लिखा, ताकि माइनस का टेंशन बाद में ना आए। वन अपॉन एक्स जब हम करेंगे तो ये हो जाएगा one upon root two plus one. अब इसका परिमेयकरण करो, इसका रैशनलाइजेशन करो, तो क्या करेंगे हम, इसके ऊपर नीचे, अब क्योंकि यहाँ पर प्लस है ना, ऊपर नीचे माइनस वाले चिन्ह से गुणा कर देंगे, यानी ये हो जाएगा। क्या हो गए अब सॉल्व करके, तो ये तो वन के साथ मल्टीप्लाई होके एज it is आ जाएगा, और नीचे a plus b into a minus b, तो ये हो जाएगा a square minus b square. समझे ना, जैसे हमने एक क्वेश्चन पीछे की एक क्वेश्चन के साथ किया था। तो ये आ जाएगा रूट टू माइनस वन तो ऊपर ठीक है, ध्यान रखना नीचे जब हम इस तरह से मल्टीप्लाई करते हैं this plus this into this minus this, तो a square minus b square वाला ये फॉर्मूला लग जाता है। रूट टू का स्क्वायर टू होता है और ये वन, तो ये हो जाएगा root two minus one upon one, तो ये आ जाएगा रूट टू माइनस वन, यानी वन अपॉन एक्स जो है ये आ गया है ये, और एक्स हमारे पास तो ये पहले से ही था, तो एक्स माइनस ये क्या होगा, तो इसीलिए यहाँ पे सॉल्व करते हैं। देयरफॉर देखो x minus one upon x क्या होगा, देखो मैं फिर से समझाता हूँ, x हम निकाल चुके हैं, वन अपॉन एक्स हम निकाल चुके हैं, तो अब x minus one upon x, तो x है रूट टू प्लस वन और वन अपॉन एक्स है रूट टू माइनस वन, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा root two plus one minus root two minus minus का प्लस होगा, और ये टू आ गया है रूट टू से रूट टू कट के, ठीक है। X minus one upon x हमें मिल चुका है, और अब हम इसका करेंगे स्क्वायर, क्योंकि क्वेश्चन में इसका स्क्वायर पूछा है, और ये आ जाएगा टू स्क्वायर यानी फोर, और ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो I hope ये सोल्यूशन आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब क्वेश्चन अगला है कि इसका क्यूब फाइंड कीजिए। तो देखो यहाँ तक तो ये सेम है, यहाँ तक पूरा सेम है, तो जितना सेम है उतना मैं यहाँ से निकाल देता हूँ कॉपी, क्योंकि बिल्कुल सेम है ये। तो यहाँ पर सेम स्टेप्स हमें फॉलो करने हैं, ठीक है। X है, वन अपॉन एक्स है, फिर उनको माइनस किया, बिल्कुल ये है। एंड फाइनली इसका हमें क्यूब करना है, यानी देखो x minus one upon x two मिल चुका है, जैसे यहाँ पर ये है, जैसे हमें पीछे मिला था वैसे ही है ना। और अब हमें इसका क्यूब फाइंड करना है, तो हम फाइनली लिखेंगे, इसीलिए x minus one upon x इसका क्यूब हो जाएगा, दो का क्यूब, और ये है हमारा एट आंसर, ठीक है। तो आई होप ये सोल्यूशन आपको समझ आया होगा। और इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। ऐसे ही आपके लिए और वीडियोस आते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.